इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं last twenty days strategy for S S C C G L दो हज़ार अठारह टीयर टू। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, कल रात में आपका S S C C G L दो हज़ार अठारह का टीयर वन का रिजल्ट पब्लिश हो गया और उसके बारे में मैंने आपको एक वीडियो में बता के इन्फॉर्मेशन दे भी दी थी कि आपका रिजल्ट आ चुका है और अब आपको टीयर टू के लिए तैयारी करना है। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, आपका एग्जाम जो है शेड्यूल्ड है ग्यारह से तेरह सितंबर के बीच में। तो क्या कुछ एग्जाम होगा और कैसे आपको उसकी तैयारी करनी है, इन सभी के बारे में आपको इस वीडियो में डिटेल इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप एंड तक नहीं देखने वाले तो अब तो आपको इस वीडियो का कोई खास फायदा नहीं होगा, क्योंकि एंड तक ही मैं सारी बातों को आपको धीरे धीरे एक्सप्लेन करने वाला हूं और आपके जितने भी सवाल कल से आज तक मुझे मिले हैं उन सभी का जवाब भी मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमन त्रिवेदी और मैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में ऑडिटर था। सो, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आपकी लास्ट ट्वेंटी डेज strategy के बारे में। Before I start something about myself, so आप यहां पर मेरे बारे में पढ़ सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरा Facebook पेज लाइक नहीं किया है तो उसके लिए आप Facebook पे सर्च कर लीजिए at the rate Aman Trivedi on Facebook, तो आपको मेरा Facebook पेज मिल जाएगा। At the rate Aman Trivedi इस नाम से मेरा Facebook पेज है, आपको मिल जाएगा अमन त्रिवेदी नाम से। At the rate Trivedi Aman twenty five इस नाम से सर्च करेंगे तो आपको मेरा Facebook पेज मिल जाएगा। आप उसे लाइक कर सकते हैं, जहां पर मैं रेगुलर अपडेट्स वगैरह देता रहता हूँ। इसके अलावा टेलीग्राम पर मैं हर वीडियो की पीडीएफ और इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स को मैं टेलीग्राम पे अपलोड करता रहता हूं, तो उसके लिए टेलीग्राम चैनल अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देख सकते हैं या फिर आप टेलीग्राम पे जाके सर्च कर सकते हैं at the rate Aman Trivedi, उससे आपको मेरा टेलीग्राम का चैनल मिल जाएगा और वहां से आप मुझे टेलीग्राम पे भी फॉलो कर पाएंगे। ठीक है, उसके अलावा अगर आप Unacademy पर मेरे कोर्सेज देखना चाहते हैं, जो कि ये है extensive batch course for S S C C G L pre and mains for twenty nineteen, ये अगर आप दो हज़ार उन्नीस की तैयारी कर रहे हैं तो ये कोर्स आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सोलह अगस्त से ये कोर्स शुरू हुआ है और थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक ये कोर्स आपका चलने वाला है, तो ये कोर्स आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा। और इसके अलावा अगर आप टीयर टू की तैयारी कर रहे हैं तो इस कोर्स में ज्वाइन कीजिए। ये आपका complete this is the this is को यहाँ पर दूसरा कोर्स है आपका मेरा ज्योमेट्री का, ठीक है, two hundred best M C Qs of geometry, alright. इसके लिए आपको Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना होगा। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको Unacademy प्लस पर जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है, सबसे पहले लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको ट्वेल्व मंथ का ऑप्शन आएगा, इसकी कॉस्ट पाँच हज़ार रुपये होती है। आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, आप मेरा रेफरल कोड डालेंगे, अप्लाई करेंगे तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। क्रेडिट्स होंगे, इन्हें अप्लाई करेंगे तो दस परसेंट का और डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये जो कॉस्ट पाँच हज़ार दिख रही है, पाँच हज़ार से घट के चार हज़ार के आसपास रह जाती है। फोर थ्री टू जीरो मेरी है क्योंकि मेरे क्रेडिट्स दो दो सौ थे। अगर आपके क्रेडिट ज़्यादा होंगे तो आपको ज़्यादा का डिस्काउंट मिलेगा। कोड डालने से आपको सीधे सीधे दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। Once you take the subscription, आप उसके बाद जितने भी टीचर्स Unacademy पे पढ़ा रहे हैं और जितने भी सब्जेक्ट Unacademy पे पढ़ाए जा रहे हैं, सारे के सारे सब्जेक्ट्स और सारे के सारे टीचर्स से आप पढ़ सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो do take the subscription of Unacademy.
तो चलिए शुरू करते हैं अपने वीडियो को और बात करेंगे। सबसे पहले एक वीडियो को शुरू करने से पहले इन सभी इस तरीके के सभी वीडियोस के पहले मैं आपको एक वार्निंग देता हूं, और वार्निंग आज की ये है कि देखो, अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि इस वीडियो में मैं ऐसा कुछ मैजिक वर्ड्स या ऐसा कुछ मंत्र या कुछ आपको जड़ी बूटी बताने वाला हूं जिससे सिर्फ बीस दिनों में आपका टीयर टू निकल जाएगा, तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं बताने वाला हूं। मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में मैं बहुत ही ऑर्गेनिक बात करने वाला हूं जो आपको भी पता होगी, लेकिन मैं बस आपको एक बार फिर से बता के और आप में कॉन्फिडेंस डेवलप करना चाह रहा हूं और आपके दिमाग में इस बात की क्लैरिटी लेके आना चाहता हूं कि कैसे आपको तैयारी करनी है। तो अगर आप इस वीडियो को इसलिए देख रहे हैं कि मैं कुछ एकदम जादुई छड़ी घुमा दूंगा, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। बट इस वीडियो को आप देखिए, अगर आप यहाँ पर कुछ सीखने के लिए आए हैं और अगर आपको अगर आप जानना चाहते हैं कि आखिरी के बीस दिन में आपको स्ट्रेटेजाइज कैसे करना है, अपनी तैयारी को कैसे आपको strategy बनानी है, कैसे आपको आगे बढ़ना है, क्या कुछ आपको करना चाहिए आगे की तैयारी के लिए, उन सभी चीज़ों को मैं आपको बताने वाला हूं। ठीक है, तो अगर आप दो हज़ार उन्नीस की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि आपको तो थोड़ी बातें समझ में आएंगी कि आपको आगे क्या करना होगा। तो ये चीज़ मैंने आपको बताई जो लोग दो हज़ार अठारह के टीयर टू देने वाले हैं, कि अगर आप ऐसा सोचने वाले हैं कि इस वीडियो में कुछ मैं जादुई छड़ी घुमाने वाला हूं, तो दोस्तों उसके लिए I am very very sorry for it. लेकिन अगर आप फिर भी इस वीडियो को देखना चाह रहे हैं तो आप फिर इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि एंड तक आप देखेंगे तो ही पूरी तरीके से बात समझ में आएगी। ऑलराइट, तो चलो शुरू करते हैं। अभी तक मैं काफ़ी तेजी से बोल रहा था, अब आराम से बोलूंगा। देखो, पहला सवाल, सबसे पहला सवाल है when is tier two schedule. Tier two की शेड्यूल का क्या डेट क्या है, कब होगा एग्जाम? एग्जाम होगा आपका इलेवेंथ सितंबर से तेरह सितंबर के बीच में। यानी कि उन्होंने, जब आपने राइटअप देखा होगा तो करीब करीब वन पॉइंट फाइव लैक्स लोगों को उन्होंने टीयर टू क्वालिफाई कराया है। इससे ये बात समझ समझ में आती है, क्लियर होती है कि बेटा एग्जाम में जो है आपके करीब करीब ग्यारह सितंबर को एग्जाम होगा, यानी कि ग्यारह सितंबर को आपका हो जाएगा paper one and paper two. ग्यारह सितंबर को वो पेपर वन और पेपर टू ले लेंगे। उसके अलावा जो बाकी के दो दिन हैं आपके, उसमें आपके वो करेंगे ग्यारह सितंबर को paper one and paper two ले लेंगे, और उसके बाद बचता है आपका बारह सितंबर, उस दिन वो पेपर थ्री ले लेंगे जो कि जे एस ओ की पोस्ट के लिए होता है। This is for J S O post. और तेरह सितंबर को वो ले लेंगे A S O A double double A O का पेपर, यानी पेपर फोर जो कि डबल ए ओ की पोस्ट के लिए होता है। ठीक है, तो बाकी लोग जिन लोगों जो बाकी के पोस्ट के लिए फाइट कर रहे हैं उनका सभी का पेपर ग्यारह सितंबर को होने वाला है। तो ये एक अच्छी बात है। अच्छी इसलिए बात है क्योंकि देखो यार, आप सभी को पता है टीयर वन में नॉर्मलाइजेशन हुआ और नॉर्मलाइजेशन की वजह से कई बच्चे परेशान हुए, उनको नहीं समझ में आ रहा था कि क्या हो रहा है, किस तरीके से नॉर्मलाइज हुआ है, क्या स्कोर, क्या मतलब उन्होंने तरीका अपनाया, आपको नहीं समझ में आ रहा है। इस वजह से आपको अगर आपको वो चीज़ समझ में नहीं आ रही, नॉर्मलाइजेशन को अच्छे से समझना है, तो आई बटन में मैं इस वीडियो को एक लगा दूंगा, आप इस आई बटन में वीडियो को देख लीजिएगा, वहां से आई बटन में वो एक वीडियो होगा, उससे आप समझ लीजिएगा कि नॉर्मलाइजेशन होता कैसे है, क्या प्रोसेस है नॉर्मलाइजेशन का, वो आपको उससे समझ में आएगा। तो फिलहाल आपको टीयर टू में नॉर्मलाइजेशन की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। और ये एक अच्छी बात है कि आप सभी का पेपर एक ही दिन एक ही शिफ्ट में कंडक्ट हो जाएगा, तो बार बार आपको उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। एक ही दिन आपका पेपर वन होता है, फिर दो घंटे के ब्रेक के बाद पेपर टू होता है। टाइमिंग मुझे नहीं याद है, बट सुबह के शिफ्ट में ही होता है, जो मॉर्निंग शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट है आप उसमें समझ सकते हैं कि होता है। ठीक। इसके बाद कई बच्चों का सवाल ये आया था मुझे, क्योंकि जो लोग तैयार नहीं थे उनका सवाल मुझे ये आया कि sir is there any chance of delay. So guys, आपकी उम्मीदों पे ये सवाल खरा नहीं उतर रहा है। No, there is no chance of delay, क्योंकि आप देख सकते हो एस एस सी ने बहुत एकदम सही समय पर उन्होंने टीयर वन का रिजल्ट घोषित कर दिया। अगर टीयर वन का रिजल्ट एकदम टाइम पर आया है, इसका मतलब है कि टीयर टू भी एकदम समय पे होने वाला है। आपको ये तो ख्याल छोड़ ही देना चाहिए कि आपका टीयर टू डिले हो सकता है, तो there is no chance of delay. तीसरा सवाल आप में से कई लोगों ने पूछा कि sir are tier one marks added in final merit. तो कई बच्चों का ये सवाल था, हालांकि ज्यादातर लोगों को ये बात पता होगी। तो जी हाँ, टीयर वन के मार्क्स ऐड किए जाते हैं। फाइनल मेरिट जो होती है उसमें आपके कंप्राइजेस के साथ ऑफ नहीं लगता। Tier one, two and three तीनों ही मार्क्स आपके ऐड होते हैं। ठीक है, तो फाइनल मेरिट जो होती है उसमें टीयर वन, टू और तीन, तीनों के तीनों टीयर्स के मार्क्स आपके ऐड किए जाते हैं, उसकी बेसिस पर आपकी फाइनल मेरिट बनती है। ठीक है, इसके अलावा हाँ, कई बच्चों का ये सवाल था कि सर मार्क्स कब बाहर आएंगे। तो मार्क्स देखिए आपके probably by the end of the next week, यानी कि अगले वीक वीक में जहां तक चांसेस हैं कि आपके मार्क्स आ जाएंगे, नेक्स्ट वीक के एंड तक आपके मार्क्स आ जाएंगे। इसके अलावा कई बच्चों ने कहा कि sir if my name is on all lists is it compulsory to appear in paper three and paper four because I am not prepared. कई लोगों का ये कहना था। तो नहीं, ऐसा कोई कंपल्शन नहीं होता आपकी। अगर आपने मान लीजिए जे एस ओ और डबल ए ओ की पोस्ट पे टिक किया था तो इसलिए आपको क्वालिफाई करा दिया गया। इसका मतलब अगर आपने तीनों में क्वालिफाई किया है और अगर आप you are candidate हैं तो इसका मतलब ये है कि आपका स्कोर वन सेवेंटी प्लस है, तो वही काफ़ी अच्छी बात है। आपका स्कोर वन सेवेंटी प्लस है, इसका मतलब आप काफ़ी रेस में आगे हैं। ठीक है, लेकिन आ, ऐसा कोई कंपल्सन नहीं होता कि आपको पेपर थ्री या पेपर फोर देना है, आपकी मर्जी सिर्फ paper one and paper two देने की है, तो भी आप बाकी की पोस्ट के लिए यानी कि double A O and J S O को की पोस्ट को छोड़कर बाकी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल रहेंगे। ठीक है, इसके अलावा कई लोगों ने कहा कि if I haven't prepared for paper three and paper four should I prepare for them now. तो देखो बेटा, ये काफ़ी सब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है, क्योंकि पेपर थ्री और पेपर फोर जो हैं, देखिए अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे ना ही पेपर थ्री की कोई नॉलेज है ना ही पेपर फोर की कोई नॉलेज है, तो मैं अगर आपकी जगह होता तो मैं नहीं तैयारी करता हूं। लेकिन अगर आपको थोड़ी बहुत इकोनॉमिक्स की नॉलेज है, थोड़ी बहुत स्टैटिस्टिक्स की नॉलेज है, जैसे कि एक मेरा दोस्त है उसने स्टैटिस्टिक्स से बी एस सी ग्रेजुएशन किया हुआ है, तो ऑब्वियसली उसके लिए पेपर थ्री अच्छा है। अगर उसने तैयारी नहीं भी करी है तो भी वो बीस दिन में कर लेगा। एंड कोई इकोनॉमिक्स से किसी ने ग्रेजुएशन किया है तो ऑब्वियसली वो अच्छा कर लेंगे। तो अगर आपको लगता है आप बीस दिन में पढ़ सकते हैं तो आप इनको तैयारी कीजिए, और अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं मेरा फोकस शिफ्ट हो जाएगा, मुझे सिर्फ पेपर वन और पेपर टू पे फोकस करना है, तो आप मत कीजिए। कोई जबरदस्ती किसी से नहीं होती है किसी टाइप की इसमें। ठीक है, हाँ, कई लोगों ने कहा कि सर पेपर फोर के लिए कोई किताब अच्छी बता दीजिए। तो देखिए पेपर फोर के लिए ये तेज प्रताप सर की किताब है, he is an assistant audit officer और उनका रैंक भी काफ़ी अच्छा था। एंड ये पुरुषोत्तम साहू ने मिलकर लिखी है, he is rank five. तो इस किताब को आप खरीद सकते हैं, अमेजोन पर आपकी ये किताब अवेलेबल है। अमेजोन पर अगर आप सर्च करेंगे S S C C G L double A O, S S C C G L double A O search करेंगे तो सेकंड नंबर पे आपकी ये किताब आ जाती है। दो सौ रुपये की ये किताब है और किताब की अच्छी बात यह है कि काफ़ी किताब ये पतली है। पतली होने की वजह से इसको पढ़ने में बर्डन नहीं लगता, मतलब इतनी पतली किताब है कि आराम से इसे आप ट्वेंटी डेज में पढ़ सकते हो अगर आप चाहो और अगर आपका इस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है तो। तो अगर आप पेपर फोर की तैयारी करना चाहते हैं तो आप इस किताब को खरीद सकते हैं। डबल ए ओ की डबल ए ओ के लिए किताब है, अमेजोन पे अवेलेबल है, दो सौ रुपये इसकी कीमत है, आप चाहो तो इसको खरीद सकते हैं, ठीक है। हाँ, कई लोगों ने कहा कि सर अगर मेरा स्कोर काफ़ी कम है and can I manage to get selected, मतलब अगर मेरा स्कोर टीयर वन में काफ़ी कम आया है तो क्या मेरा सिलेक्शन हो सकता है? तो देखो बेटा हो सकता है, उसके लिए रीज़न मैं आपको दिखाता हूँ। And and I know this guy personally, ये जो आपका uh, क्या नाम है विनय कुमार, ये आपके मेरा uh, मतलब मेरे साथ में ही पढ़ते थे, इनको मैं जानता हूँ। Vinay Kumar, he scored one thirty seven in pre, आप देख सकते हैं प्री में इनका स्कोर एक सौ सैंतीस है, but still he managed to get selected. Not only get selected, he got the rank of five sixty five. उनकी पाँच सौ पैंसठ रैंक थी, ठीक है, पाँच सौ पैंसठ रैंक थी। वो उनके कुछ पर्सनल रीजंस थे जिसकी वजह से इन्होंने ऑडिटर इन सी जी डी ए की पोस्ट को ऑप्ट किया था। Otherwise he could have gone got the, जैसे आप देख सकते हैं इनके ऊपर वाली रैंक को प्रिवेंटिव ऑफिसर मिला है, तो ये प्रिवेंटिव ऑफिसर ले सकते थे, सेंट्रल एक्साइज इंस्पेक्टर ले सकते थे और भी बेहतर पोस्ट वो ले सकते थे, लेकिन उन्होंने लिया नहीं क्योंकि वो आ, उनका कुछ पर्सनल रीजंस थे, वो नहीं चाहते थे कहीं पे बाहर पोस्टिंग, उनको होम पोस्टिंग चाहिए थी, इस वजह से उन्होंने इसके लिए अप्लाई किया था। तो ये आप देख सकते हैं पाँच सौ पैंसठ रैंक है इनकी, कितनी, पाँच सौ पैंसठ। He got to he manage not only to get selected, he got rank of five sixty five, पाँच सौ पैंसठ रैंक लेकर आए जब उनका स्कोर एक सौ सैंतीस था, और उस साल की कट ऑफ भी कुछ एक सौ छत्तीस दशमलव पाँच जीरो के आसपास थी, as far as I remember, हल्का फुल्का याद है, इतना ही थी जिस साल मैंने भी क्लियर किया था। तो एक सौ सैंतीस के आसपास इन्होंने इन्हें मार्क्स लाए, लेकिन इन्होंने देखा आपने कि इन्होंने रैंक इनकी कितनी आई, पाँच सौ पैंसठ। तो ये संभव है अगर आप कितना वन से देखो इन्होंने क्या किया, एक सौ छियासी और एक सौ सरसठ इन्होंने टीयर पेपर वन और पेपर टू में स्कोर किया, और ओवरऑल इनका चार सौ नब्बे पॉइंट पाँच इसका इनका स्कोर आया था। तो ये चीज़ें हो सकती हैं कि वही मैंने कहा कि आप अगर आपका स्कोर कम भी है तो भी आपको कुछ भी डिसर्टेंट होने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप इस एग्जाम को निकाल सकते हैं। और दूसरी चीज़, अभी तो आपके रैंक अभी आई भी नहीं है, अभी तो आपके मार्क्स निकल रिवील भी नहीं हुए हैं, तो मार्क्स आना बाकी है, और मार्क्स के बाद में आप सभी को पता है नॉर्मलाइजेशन हुआ है, तो हो सकता है कि आपका स्कोर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया हो।
ओवरऑल अगर आपका किसी भी लिस्ट में नाम है तो इसका मतलब ये तो श्योर है कि आपने कट ऑफ क्लियर किया है, और अगर आपने कट ऑफ क्लियर किया है तो इसका मतलब ये साफ है कि आप टीयर टू भी क्लियर कर सकते हैं अच्छे मार्क्स से और आप सेलेक्ट हो सकते हैं, बशर्ते आप पेपर वन और पेपर टू में अच्छा स्कोर करें। अब देखो इनके ऊपर वाले ने एक सौ इकसठ स्कोर किया था और इनका जो मैथ्स में स्कोर था एक सौ चौवन था, इंग्लिश में एक सौ तिरसठ था। इनके ऊपर वालों का इंग्लिश में इतना कम था। तो अगर आप अच्छा स्कोर करोगे दोनों सब्जेक्ट में तो आपका सिलेक्शन बेशक हो जाएगा, तो इस वजह से आप सेलेक्ट हो सकते हो। इन्होंने मैथ्स में एक सौ छियासी स्कोर किया। मैथ्स में एक सौ छियासी का मतलब है कि इन्होंने करीब करीब मैथ्स में कितने क्वेश्चन सही किए होंगे, तिरानवे सवाल सही किए हैं। That's very huge. तिरानवे क्वेश्चन सही करना काफी मुश्किल है। तो ये हो सकता है अगर आपका स्कोर टीयर वन में कम है तो भी, क्योंकि हो सकता है आपकी शिफ्ट कुछ गड़बड़ रही हो, उस दिन आपका दिन ना अच्छा हो, तमाम रीजंस होते हैं इसका इसके। तो इस वजह से मैं आपसे कह रहा हूं कि परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप टीयर वन टीयर टू फिर भी अच्छा कर सकते हैं अगर आप सेलेक्ट हो सकते हैं, अगर आपका टीयर वन में स्कोर कम है। आप दूसरी लिस्ट यहां पर देख सकते हैं, इस बच्चे के एक सौ सैंतालीस मार्क्स थे, यानी कट ऑफ से सिर्फ दस नंबर ज्यादा थे, but still he manage to get sixteen forty seven rank और इनको इंस्पेक्टर ऑफ पोस्ट की रैंक मिली हुई है। That because इन्होंने ये ऊपर ऑप्ट करी होगी इस, क्योंकि इनके नीचे वालों को भी आपका सेंट्रल एक्साइज मिला हुआ है। तो चार सौ पिचासी नंबर इनके थे आपके, आप देख सकते हैं। तो पॉइंट ये है कि मैटर नहीं करता आपका टीयर वन में स्कोर कितना है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता, फर्क बिल्कुल पड़ता है, क्योंकि भाई फाइनल मेरिट में ऐड होना है तो फर्क तो बिल्कुल पड़ रहा है कि टीयर वन में स्कोर कितना है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप रेस से बाहर हैं, क्योंकि कई बच्चों के मुझे ऐसे मैसेज आ रहे थे कि सर क्या मैं रेस से बाहर हो गया क्योंकि मेरा टीयर वन में स्कोर काफी कम था। कई बच्चों के तो ऐसे मैसेज आए कि सर मेरा तो एक सौ दस के आसपास स्कोर आ रहा था, how is it possible कि मेरा टीयर वन क्लियर हो गया है। तो बेटा क्लियर हो गया है इसका मतलब है कि आपका स्कोर नॉर्मलाइजेशन के बाद में अगर आप जनरल हैं तो आपका स्कोर कम से कम सत्ताईस मार्क्स बढ़े हैं, एक सौ सैंतीस प्लस हो गया है। तो कई मार्क्स लोगों के नॉर्मलाइजेशन में बढ़े हैं और इसीलिए लोगों ने नॉर्मलाइजेशन की डिमांड करी थी। राजू जी के एक थे, उन्होंने क्या कहते हैं काफ़ी केस वगैरह किया था, काफ़ी मुश्किल फाइट करी उन्होंने और उसका फाइट का नतीजा आप लोग आज देख रहे हैं, रिजल्ट आपके सामने है। ठीक है, तो आप परेशान मत होइए अगर आपका स्कोर कम भी है, अच्छे से तैयारी कीजिए। जरूरी ये था, जब पहले भी मैंने वीडियो बनाया था तो, तो भी मैंने ये बात कही थी कि अगर स्कोर आपका एक सौ बीस के आसपास है, एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस है मैंने तब कहा था, तो भी आपको तैयारी करनी चाहिए। खैर वो लोग तो कर ही रहे थे, लेकिन जो लोगों का स्कोर एक सौ दस था वो नहीं लोग कर रहे थे। लेकिन उनसे भी मैं ये कह रहा था कि बेटा कितना भी स्कोर है आप पढ़ते रहो, क्योंकि देखो पढ़ोगे तो कभी लॉस में नहीं जाओगे, पढ़ाई छोड़ दोगे तो दिक्कत हो जाएगी। अब जिनका स्कोर भले ही कम था लेकिन उन्होंने पढ़ाई नहीं छोड़ी तो उनका सिलेक्शन आराम से हो जाएगा, वो लोग अच्छा कर पाएंगे। लेकिन जिन्होंने पढ़ाई भी छोड़ दी उनको थोड़ी सी दिक्कत होगी। तो उनके लिए क्या करना है और उनको क्या कैसे क्या करना है, सभी चीजों को हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे।
So let's move ahead. यहां तक मैं आपको ये बात समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर आपका स्कोर कम है तो भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप टीयर टू में अच्छा कर सकते हैं। फिलहाल अब हम बात करते हैं कि what should be done now for paper one and paper two. कैसे पेपर वन और पेपर टू की अब हम तैयारी करेंगे, क्या हमें करना चाहिए। तो देखिए करना क्या है आपको, पेपर वन में आपके आता है क्वांट, ठीक है। आपको पता है क्वांट के क्वेश्चंस आते हैं, सौ क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे और वन आवर का पूरा पेपर होता है, एक घंटे का पेपर होगा, सॉरी दो घंटे का पेपर होगा और सौ क्वेश्चन आपके आएंगे, यानी कि एक सौ बीस मिनट में सौ क्वेश्चन आपको करने होते हैं। कैसे पेपर सॉल्व करना है, क्या तैयारी करनी है, इनके बारे में बताएंगे। सौ क्वेश्चन आपको करने हैं, एक सौ बीस मिनट है। टारगेट आपका होना चाहिए एक सौ अस्सी प्लस, क्योंकि जब हम टारगेट्स बड़े सेट करेंगे तो भी हम तो ही हम उनको अचीव करने की कोशिश करेंगे। जैसे आप कभी भी देखते होंगे बीजेपी को, बीजेपी हमें हमेशा टारगेट ही इतने हाई सेट करती है, वो बोलते हैं साढ़े तीन सौ प्लस और वो कर लेते हैं। खैर अब उनको छोड़ दो, मान लीजिए हम बात करते हैं क्रिकेट की या किसी भी गेम की। अगर आप टारगेट लेके चलते हो, अगर आप मैदान पर ये सोच कर ही उतर रहे हो कि आपको स्कोर करना ही करना है साढ़े तीन सौ के ऊपर, तो आराम से आप तीन सौ के ऊपर करोगे करोगे। अगर आप ये मान के चल रहे हो, क्योंकि विपक्षी टीम अगर कमजोर है और आप ये मान के चल रहे हो कि हम दो सौ ढाई सौ के आसपास बनाएंगे, तो दो सौ ढाई सौ ही आप बना पाएंगे। तो जरूरी ये होता है कि आपने मन में कितना सोचा है, क्योंकि वो कहते हैं, आपने सुना होगा, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो अगर मन से अगर आप सोचते हो कि एक सौ अस्सी प्लस सर मुझे करना है, अगर एक सौ अस्सी प्लस सोचते हो फिर कहते हो कि यार नब्बे सवाल सही करने होंगे, तो अगर आप इसको देख के डर जाते हो तो no one can help you. But अगर आपको लगता है कि आप नब्बे सवाल सही कर सकते हो तो आप इस पेपर के लिए अच्छे से एक सौ अस्सी प्लस का टारगेट कीजिए, क्योंकि अगर आप इतना लंबा टारगेट लेकर जाएंगे तभी आपका सिलेक्शन आज की तारीख में संभव है, क्योंकि कंपटीशन बहुत हाई हो चुका है, कंपटीशन बहुत फियर्स हो चुका है, बहुत ही खतरनाक हो चुका है और बहुत ज़्यादा ही फाइट चल रही है एक एक नंबर के लिए। आप देख रहे हैं कि अच्छा अच्छा स्कोर करने के बाद भी लोग फाइट में नहीं रह रहे हैं। तो इन सभी के लिए आपको कम से कम एक सौ अस्सी प्लस का टारगेट लेके चलना होगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं इतना अचीव करना ही जरूरी होगा, लेकिन टारगेट लेकर चलो। अगर एक सौ अस्सी प्लस लेकर आते हो तो कोई भी तुम्हारा सिलेक्शन नहीं रोक पाएगा, मनचाही पोस्ट ले पाओगे और मनचाही जगह पे आपकी अपनी पोस्टिंग ले पाएंगे। ठीक, अब बात करेंगे कि करना कैसे है ये, तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि ये सब चीजें आपको कैसे करनी है। So let's move ahead. तो चलिए आगे बात करते हैं कि क्वांट की तैयारी कैसे करनी है। बिफोर मैं आगे बढ़ूं उसके पहले मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप में से कई लोग हो सकता है इंतजार कर रहे हो, आज का the Hindu vocabulary का वीडियो नहीं आया, जो कि मैं डेली पब्लिश करता हूं। आप जैसे आई बटन में जाकर देख सकते हो, मैं डेली आपके लिए the Hindu vocabulary लेकर आता हूं इस चैनल पर। तो जो लोग भी नहीं देख रहे हैं वो लोग देखना देख सकते हैं, इस चैनल पर मैं डेली लाता हूँ। आज का वो वीडियो नहीं हो पाया क्योंकि मुझे ये वीडियो रिकॉर्ड करना था, इस वजह से मेरे पास समय नहीं था उस वीडियो को रिकॉर्ड रिकॉर्ड करने के लिए। बाकी वो आपका रेगुलर चलता रहेगा, परेशान मत होइए। आज मुझे ये वीडियो मुझे लगा ये ज़्यादा जरूरी है, इसलिए मैंने उसको थोड़ा स्किप किया और इसको आज मैंने आपके लिए लाया है। ठीक है, तो चलिए बात करें कि क्वांट की तैयारी कैसे करनी है अगले बीस दिनों में।
देखो दो केसेस हैं, एक वो बच्चे हैं जो कंटिन्यूअसली पढ़ रहे थे, एक वो बच्चे हैं जिन्होंने पढ़ाई छोड़ दी थी। तो देखो यार, अब आप में से आप देखो, आप अगर ऑनेस्टली मानो या ना मानो, ये बच्चे आपसे थोड़ा सा आगे हैं। इसीलिए मैंने पहले भी कहा था कि बेटा पढ़ाई मत छोड़ो, अगर आप पढ़ना अगर आप तैयारी कर रहे हो तो लगातार करते रहो, क्योंकि तैयारी वही बच्चे कर पाते हैं, सिलेक्शन वही लोगों का होता है जो कंसिस्टेंट रहते हैं, जो परसिस्टेंट रहते हैं अपनी तैयारी में, अपने पूरे के पूरे जर्नी के दौरान। जिन लोगों ने अच्छे से तैयारी करी है उनका सिलेक्शन होगा फाइनल में, आप इस बात को मानिए। अब देखो करना क्या है आपको। देखो अगर हम बात करें आपके दिन की, तो आपके दिन में चौबीस घंटे, जिसमें से आठ आठ दस घंटे आप अगर सोने के लिए निकाल दो तो आपके पास सोलह घंटे कम से कम बचते हैं। सोलह घंटे में भी आप कितने घंटे पढ़ सकते हो? मेरा मानना है कि आप एटलीस्ट यार अगले बीस दिनों तक थोड़ा सा समय ज़्यादा दे दो और यहाँ पर आप आठ से दस घंटे देने की कोशिश करो अपने पूरे पूरे, ठीक है। एट टू टेन आवर्स आप अपने देने की कोशिश करो अगले कुछ दिनों तक। मैं बहुत लंबे समय तक नहीं मान मांग रहा हूं, सिर्फ ग्यारह सितंबर तक आपसे कह रहा हूं कि ग्यारह सितंबर तक आठ से दस घंटे देने की कोशिश करिए, क्योंकि अगर अब भी आप नहीं करोगे, अभी भी आप अन्य चीज़ों में इन्वॉल्व रहोगे तो अब दिक्कत है। दस से बारह घंटे भी अगर आप दे सको तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि आखिरी आखिरी के दिन है और सिर्फ बेटा आपको दो सब्जेक्ट बांट पढ़ने हैं, एक है क्वांट और दूसरा है इंग्लिश। दिन को अपने दो भागों में बांट लो और अपने इस तैयारी में लग जाओ, ठीक है। मॉक्स अब आप जरूर दीजिए। देखिए दिन में मैं एक दिन में मैं आपसे नहीं कह सकता हूं कि एक दिन में आप दोनों मॉक्स दो, यानी कि एक ही दिन में आप क्वांट और इंग्लिश का मॉक दो, ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। रीज़न ये हो जाता है क्योंकि क्वांट का मॉक दो घंटे का, इंग्लिश का मॉक दो घंटे का, तो दोनों मिला के चार घंटे आपके मॉक्स हो जाते हैं और फिर आप उसको एनालाइज करेंगे तो करीब चार पाँच छः घंटा तो इसी में चला जाएगा। इसलिए आप दोनों के मॉक्स डेली के तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये कर सकते हैं कि आज आपने क्वांट का मॉक दे दिया और कल आपने इंग्लिश का मॉक दे दिया, तो इस तरीके से आप करते रहिए। और आखिरी के जब पांच दिन बचे, आखिरी के जब फाइव डेज बचे, तब आप एक काम करिएगा कि अगले एक दो दिन तक, आखिरी के पांच दिन में दो दिन तो मत कुछ करिएगा, लेकिन शुरुआत के दो तीन दिनों में, पांच पांच दिन में आप टू थ्री डेज तक डेली, यानी कि आप पहले मैथ्स का मॉक देना, उसके बाद एक घंटे का ब्रेक लेना, उसके बाद इंग्लिश का मॉक देना, क्योंकि एग्जाम में भी आपके ऐसा ही कुछ होने वाला है। एग्जाम में भी सेम डे पर ही दोनों मॉक्स होते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूं ये जरूरी है कि आप ये भी आदत बनाओ कि एक दिन में दो मॉक टेस्ट आप दे सको, मैथ्स और इंग्लिश दोनों के, इसलिए कह रहा हूं, इसलिए ये बात जरूरी है। अब आपको करना क्या है, देखो बेटा ज्योमेट्री और ज्योमेट्री के जो क्वेश्चंस हैं, अगर आपने quantum cat by Sarvesh Verma से अभी तक नहीं लगाए हैं तो लगा लीजिए, बहुत अच्छी किताब है, इससे आपके ज्योमेट्री के क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं। तो quantum cat by Sarvesh Verma से ज्योमेट्री के क्वेश्चंस आप जरूर से लगा लीजिए। बाकी सारे टॉपिक्स के लिए आप मॉक्स पे डिपेंडेंट रह सकते हैं, या फिर आपने जो भी किताब लगाई है, किरण लगाई है, या फिर मार्केट में और भी बहुत सारे टीचर्स हैं और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने बुक्स लिखी हुई हैं, अगर आप उन किताबों से भी पढ़ रहे हो, सारे के सारे लोग अच्छा पढ़ा रहे हैं, कोई भी अपनी तरफ से बुरा नहीं, आप कोई आपका बुरा नहीं चाहता है, कोई भी टीचर हो या कोई भी फैकल्टी हो या कोई भी इंस्टीट्यूट हो, कोई भी आपका बुरा नहीं चाहता है, हर कोई आपका अच्छा ही करेगा क्योंकि उससे ही में उनका फायदा है। ठीक है, तो आप पढ़ते रहिए। हाँ, बस ये जरूर बनाइए कि डेली के आप कम से कम दो सौ से तीन सौ सवाल लगाने की आदत डालिए। इतना करिए अगले दो तीन दिनों में, दो तीन दस बीस दिनों तक ये करिए कि एक दिन में दो सौ से तीन सौ सवाल लगाइए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, जिसने सबसे ज़्यादा पेन घिस लिया उसका सिलेक्शन हो जाएगा। और कैलकुलेटिव क्वेश्चंस को करने की कोशिश कीजिए, कैलकुलेशन को पेन से करिए, बचाइए नहीं बिल्कुल भी, और ट्रिकी मेथड से उन्हें करने की कोशिश करिए। मैथ्स का कम से कम एक मॉक रोज आप लगाइए, इससे आपकी बेहतर प्रैक्टिस हो पाएगी। ठीक है, तो क्वांट के लिए मैं जैसा कि कह रहा हूं, प्रैक्टिस is the key, practice करोगे तो ही सिलेक्शन होगा। अगले बीस दिनों तक दो सौ से तीन सौ सवाल रोज के आपको करने हैं। ठीक, इसके बाद अगर बात करें इंग्लिश की, तो इंग्लिश के लिए देखिए आप क्या करो, मॉक जैसा कि मैंने कहा ऑल्टरनेट डेज पर आप इंग्लिश का भी मॉक दीजिए। वोकैबुलरी के लिए आप क्या करो, मैंने जो आपके जिन लोगों ने मेरे कोर्सेज ज्वाइन करे थे तो उनके पास वोकैबुलरी के नोट्स होंगे, या आपने कहीं और से पढ़ा है तो वो वोकैबुलरी के नोट्स होंगे, या आप मेरे फ्री वीडियोस देख सकते हैं, Unacademy डॉट कॉम पर जाइए, फ्री में मेरे वीडियोस पड़े हैं, अमन त्रिवेदी सर्च कीजिएगा वहां पर तो आपको मेरे फ्री वीडियोस मिलेंगे जहां पे मैंने वोकैबुलरी करवा रखी है, और आपके पास नोट्स होंगे। तो डेली सुबह मॉर्निंग में उठ के उनको रिवाइज करिए, क्योंकि बेटा वोकैबुलरी आपका अच्छा खासा रोल प्ले करेगी। करीब चालीस से पचास नंबर की वोकैबुलरी आपके एग्जाम में आएगी, पचहत्तर मार्क्स का ये सेक्शन आपका आएगा, तो इस सेक्शन पे कमांड कीजिए। और इसके अलावा ग्रामर के लिए भी अपने नोट्स पढ़िए, चाहे मैथ्स हो या इंग्लिश, अगर आपने अपने नोट्स बनाए हुए हैं तो उन नोट्स का रिवीजन कीजिए, क्योंकि जितना ज़्यादा अच्छे से आप अपने नोट्स को समझ सकते हैं उतना अच्छे से आप किसी अन्य किताब को नहीं समझ सकते। कोई भी अगर हम किताब की बात करें, अब आपको कोई भी नई किताब खरीदने की ज़रूरत नहीं है। एम बी पब्लिकेशन की किताब आपने शायद अभी भी लगा कर रहे होंगे तो आप उसी किताब को करिए। मिरर ऑफ कॉमन एरर से आप एरर वाला प्रैक्टिस कर लीजिए और एम बी से आप प्रीवियस ईयर पेपर्स करते रहिए। डेली का असाइनमेंट में इंग्लिश का थर्टी क्वेश्चंस का आपको मैं W W dot Aman Trivedi dot com पे अपलोड करता हूं, तो थर्टी क्वेश्चंस का असाइनमेंट आप यहां से कर सकते हो, जिसमें मैं दस एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस, पांच आर सी के, दस पैराजम्बल के और पांच आपके क्लोज टेस्ट के क्वेश्चंस रहते हैं। टोटल थर्टी क्वेश्चंस उसमें रहते हैं, तो उसको आप डेली प्रैक्टिस कर सकते हो। अमन त्रिवेदी डॉट कॉम पे लॉगिन करके आप जाके फ्री ऑफ कॉस्ट उसे एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, तो ये तो हो गई इंग्लिश की बात और मैथ्स की बात। सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं। आशा कर रहा हूं आपको ये बात समझ में आई होगी कि तैयारी करना कैसे है और क्या करना है। मैंने आपको बताया मॉक टेस्ट के लिए। अब आप अगर ये पूछेंगे कि मॉक टेस्ट कौन सा देना है, तो बेटा टॉप रैंकर्स, टेस्ट बुक या मार्केट में जो भी लोग मॉक दे रहे हैं, सभी लोग अपनी तरफ से ठीक कर रहे हैं, सभी लोग अपना अच्छा मॉक दे रहे हैं। आप किसी का भी मॉक दीजिए, बट मॉक्स में ये देखिए कि आपका रैंक जो है वो टॉप हंड्रेड में आना चाहिए। टॉप हंड्रेड में आने की कोशिश कीजिए, टॉप वन थाउजेंड में आने की कोशिश कीजिए, टॉप फाइव हंड्रेड में, टॉप हंड्रेड में आने की कोशिश कीजिए, तभी आपका अच्छा स्कोर हो पाएगा अपने एग्जाम में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए थी, आपके लिए कि टीयर टू की तैयारी कैसे करना है, क्या करना है आगे, इन सभी चीज़ों को मैं बताने की कोशिश कर रहा था। आशा करता हूं आपको इस वीडियो से समझ में आया होगा कि आपको ये कैसे आपको करना है, और शायद उन लोगों को भी समझ में आया हो जिनका स्कोर कम है, वो आगे कैसे तैयारी कर सकते हैं। इन सारे पॉइंट्स को मैंने आपको लिए बता दिया है। अगर आपका कोई पर्सनल सवाल है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, Aman Aman dot S S C mentor M N dot S S C mentor at Gmail dot com, इस पर आप मेल करके मुझे पूछ सकते हैं आप अपना सवाल, कोई भी अगर आपका पर्सनल क्वेश्चन है। इसके अलावा अगर आपका कोई और डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप जवाब कमेंट सेक्शन में आप पोस्ट करिएगा। अगर आपका सवाल वैलिड हुआ तो मैं आप उसका जवाब जरूर से दूंगा। और बहुत बहुत बधाई आप सभी को टीयर वन क्वालिफाई करने के लिए। But the journey doesn't stops here. यहाँ से आपकी टीयर टू के लिए आपको जाना है और टीयर टू के लिए कड़ी मेहनत आपको करनी होगी। अगले ट्वेंटी डेज तक अपने आप को पूरी तरीके से झोंक दीजिए और थोड़े दिन तक सारे कॉन्टैक्ट्स को तोड़ दीजिए, सारे सोशल मीडिया से दूर रहिए, क्योंकि सिर्फ सोशल मीडिया पे एक ही चीज़ चलने वाली है अगले पाँच दिनों तक, मार्क्स कितने हैं। एक बारी मार्क्स आ गए, <clears throat> किस शिफ्ट में कितने मार्क्स बढ़े, किसका क्या हुआ, किसका क्या नहीं हुआ, कौन सा टीचर पढ़ा रहा है, कौन सा टीचर नहीं पढ़ा रहा है, इन सभी चीज़ों से आपको दूर रहना है। आपको सिर्फ अपनी पढ़ाई पे कॉन्सेंट्रेट करना है, पढ़ाई पे फोकस करना है और बस अपने बुक से मतलब रखना है, अपने नोट से मतलब रखना है, ठीक है। अगर आप मुझे Unacademy पे ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मेरा कोड इस्तेमाल कर सकते हैं अमन त्रिवेदी, जिससे आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा Unacademy के कोर्सेज में, ठीक है। और अगर आप नहीं करना चाहते, आप मेरे फ्री कोर्सेज से पढ़ सकते हैं। Unacademy पर जाइए, अमन त्रिवेदी सर्च कीजिए, वहां से आप मेरे फ्री वीडियोस देख पाएंगे। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो वो जरूर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए at the rate Aman Trivedi, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा, वहां से आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो। Bye bye, take care, have a good day, thank you so much. और आगे आपकी जो वीडियो की डिमांड हो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं उसे भी लाने की कोशिश करूंगा। Thank you so much.